नमस्कार, आप देख रहे हैं एबी न्यूज और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा और मेरे साथ है मेरी सहयोगी लवली। और आज हम बात कर रहे हैं ChamkiBukhar की। जी हां, ChamkiBukhar का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब ChamkiBukhar अलग-अलग इलाकों में भी अपना पांव पसार रहा है। और आज की मैं आपको बात बता दूं तो आज तीन बच्चों की मौत हो गई ChamkiBukhar से और मौत का आंकड़ा जो है वो अब एक सौ सत्तर तक पहुंच चुका है। एक एक करके सभी राजनेता वहां पहुंच रहे हैं, हालात का जायजा ले रहे हैं। आज KanhaiyaKumar वहां पर पहुंचे थे, लोगों से मिले, क्या कुछ वहां पर हुआ इस पर बात करने के लिए हमारी सहयोगी लवली हैं।
जी, जब मुजफ्फरपुर में KanhaiyaKumar जो हॉस्पिटल है वहाँ पहुँचे, वहाँ पहुँचने के बाद काफ़ी भीड़ जमा हो गई। लोग उनको देखने और बोलने के लिए वहाँ पे आ गए और वहाँ पे मतलब जो माहौल, जैसा कि आपने कहा कि माहौल काफ़ी दिन प्रतिदिन जो है ख़राब होते जा रहा है।
जी।
आज तीन बच्चों की मौत हो गई, साथ-साथ जो चार बच्चे हैं और भी घायल हो गए हैं। तो ये जो मा-, ये जो आंकड़ा है वो लगातार बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। और ऐसे में जो वहाँ, जो भी वहाँ राजनेता पहुँच रहे हैं, ऐसे में लोग भी काफ़ी आक्रोशित हैं, काफ़ी गुस्से में दिख रहे हैं। तो ये आक्रोश KanhaiyaKumar के ऊपर भी था लोगों का। लोगों ने यही उनसे कहा कि अब क्यों आए हो और इतने दिनों के बाद मतलब क्या मामला है जो अभी मिलने आए हो, इससे पहले कहाँ थे? आँख अब, अब तुम्हारी आँख खुली है जो अब पहुंचे हो हमसे मिलने के लिए। और साथ साथ ये भी कहा कि खाली हाथ आए हो, सियासत की रोटी सेक के यहाँ से मतलब जाओगे।
हम्म।
तो इस पे लोगों ने काफ़ी, अ, कुछ कहा और विरोध किया KanhaiyaKumar ने। और साथ साथ KanhaiyaKumar ने ये भी कहा कि यहाँ कोई राजनीतिक बवाल खड़ा ना करे, मैं सिर्फ मतलब हालचाल और लो-, मतलब जो बच्चे, बच्चे, बच्चों के प्रति जो भी घटनाएं हो रही हैं, बच्चों, बच्चों के साथ जो हो रहा है, मैं उसका जायजा लेने और हालचाल जानने आया हूँ।
बिल्कुल, अ, लवली, जिस तरीके से मुजफ्फरपुर में ये, अ, अ, हुई, हुआ है ChamkiBukhar जिस तरीके से फैल रहा है, और ये पहली, पहला मामला नहीं है, बहुत दिनों से ही चलता आ रहा है। अ, कहीं ना कहीं सरकार की लापरवाही इसमें देखने को मिली है। SKMCH का जब ग्राउंड रिपोर्ट हमारे सहयोगी ने वहां से जब हमें विजुअल भेजा था, उसको भी देख के लग रहा था कि कितनी गंदगी है वहां पर, जिस वजह से ये बीमारी जो है और ज़्यादा फैल रही है। एक, अ, बेड पे तीन चार बच्चे हैं।
जी, बच्चों की भी जो फैसिलिटी है, बच्चों, बच्चे के साथ जो वहाँ मतलब जो सरकार है, इस तरह से आप पूरी तरह से कह सकते हैं कि इसमें काफ़ी लापरवाही दिखा रही है। अगर ऐसा मामला होता है या पहले भी पिछ-, पिछले साल में भी चमकी को लेके कुछ आया था, मतलब कि, कि लीची के कारण, फिर और भी तमाम तरह की चीज़ें आई थी, उस पर भी काफ़ी सियासत, अ, की गई थी, सियासत खेला गया था।
जी। जी।
लेकिन आखिर में सवाल ये उठता है कि जब ये ला-, अगर ऐसी बीमारी है तो उसका, उसके लिए फैसिलिटी क्यों नहीं है? सरकार आखिर क्या कर रही है? सरकार क्यों नहीं बच्चों पर ध्यान दे रही है, हॉस्पिटल की व्यवस्था पर ध्यान दे रही है? और साथ ही आज इतने दिनों के बाद जो है NitishKumar हो या फिर KanhaiyaKumar हो, उनकी आंख खुली है तो लोग भी काफ़ी आक्रोशित है, काफ़ी गुस्से में दिख रहे हैं। जी शिप्रा।
बिल्कुल लवली, आक्रोशित होना भी वाजिब है क्योंकि इतने दिन बीत जाने के बाद अब विपक्ष के लोग वहां पर जा रहे हैं और वो भी जा रहे हैं सिर्फ हालात का जायजा लेने के लिए, वो वहां नहीं जा रहे हैं। इनफैक्ट वो लोग सच में इसको एक राजनीतिक मुद्दा उठा रहे हैं कि सरकार को इसको लेकर घेरा जाए।
जी, और इस पे हम आपको कह दें कि आज मतलब NitishKumar के यहाँ भी हमारे कुछ पत्रकार भाई जो है वहाँ पहुँचे थे और वहाँ पहुँचने के बाद NitishKumar से पूछा गया ChamkiBukhar को लेके, तो वो काफ़ी भड़क गए और भड़क भड़कने के बाद अपने जो भी बॉडीगार्ड्स थे, जो भी लोग थे, उनको ये कहा गया कि पत्रकारों को बाहर कीजिए और उनके सवालों का जवाब नहीं दिया गया। तो ये ये भी इशारा करता है कि कहीं ना कहीं वो मतलब इस चीज़ से बचना चाह रहे हैं, जवाब नहीं देना चाहते हैं और उनको मतलब
बिल्कुल। जी हाँ, तो बता दें, और जैसा कि देखा भी जा रहा है लवली कि ChamkiBukhar के सवाल से बचते नजर आ रहे हैं जितने बीजेपी के नेता हो गए, जदयू के नेता हो गए। हालांकि खासकर NitishKumar भी जो है इस पर चुप्पी साधे हुए हैं, कुछ भी नहीं बोलते। आ, कल रामविलास पासवान का जो नॉमिनेशन था उसमें भी NitishKumar गए थे और उस बात को लेकर NitishKumar में मीडिया कर्मियों को लेकर क्रोध भी था, जिसका देखने को भी मिला रामविलास पासवान के नॉमिनेशन में।
जी जी मतलब उन्होंने जी और उन्होंने मतलब साफ कहा कि पत्रकारों को जो है बाहर बाहर का रास्ता दिखाने के लिए सवाल से बचते नजर आए।
हम्म। बिल्कुल, और हर जितने भी नेता हैं वो सब इस सवाल से बचते नजर आ रहे हैं और इससे साफ तौर पे यही जाहिर होता है कि बीमार बच्चे जो हैं वो मरते रहे, माता और जो भी माता पिता हैं उनके चित्कार सुनाई देते रहे, लेकिन सरकार से सवाल ना पूछा जाए, ये बात तो वही वाली हो गई।
जी जी, मतलब जो भी ये जो भी हालात बने हुए हैं और जिस तरह से जो भी नेता प्रतिपक्ष हैं या फिर जो नेता हैं वो इस तरह जो जो ये बच रहे हैं इन सवालों से, ये साफ तौर पर यही कह रहा है कि वो मतलब वो जवाब नहीं देना चाहते हैं, वो अपनी नाकामी को दिखाना नहीं चाहते कि हम नाकाम हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, एट लास्ट यही एक निकल के सामने आता है। कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर सरकार जो अपनी लापरवाही को बचाने के में लगी हुई है और वहीं जो विपक्ष के लोग हैं वो अपनी राजनीति की रोटी सेकने में लगे हुए हैं, उसको एक मुद्दा बना करके सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए एबी न्यूज़।